वक्रे टुंडे महाकाई सुर्जे कोटी संपर्व नेरे विग्नम करू में देव सर्विकार ये सो सर्वदा मंगलं भगवाने विश्नू जै महाकाल जै महादेव जै सिरी राम जै हन्मान संकट से रच्छा करो हे महावीर हन्मान संकट मोचन किरपानी धान जै हन्मान जै जै आपकी रासी तुला में ग्रहों की दसा भग्य को चमकाएगा इस समय आपकी कुंडली में चंद्रमा और सुक्र का परभाव है चंद्रमा आपकी रासी तुला के अश्टम भाव में उदै होगा वही सुक्रे आपकी रासी तुला के सुख भवन में गोचर कर रहा है आज केतु आपकी रासी तुला के दूतिय भाव में है आज भग्य साली अपने साहस और परिश्रम से जीवन में लाब वही सुक्रिशनी बुद्ध विरस्पती जो आपकी रासी तुला के चतुर्त भाव में गोचर कर रहा है आपके जीवन में परिवर्तन का यूग बना रहा है सुर्ज आपकी रासी तुला के पंचमे भाव में गोचर कर रहा है जिसकी दृष्टी आपकी रासी तुला के लाभस्थान एकादस भाव में है जो आपके जीवन में धन बढ़ाएगा आपकी इंकम को बढ़ाएगा वही मंगल आपकी रासी तुला के सातमे भाव में गोचर कर रहा है मंगल के कारण आज किस्मत के सितकंदर होंगे भग्य का साथ जीवन में उनत्ती का योग आज राभू आपकी रासी तुला के आठमे भाव में चंद्रमा के साथ गोचर कर रहा है जो आपको बुरी नजर से बचाएगा आज सनी की छाया है सनी इस समें सुक्र बिरस बुद्ध के साथ आपकी रासी तुला के चतुर्थ भाव में गोचर कर रहा है ग्रोह की दसा आपकी रासी तुला पर सुंदर योग बना रहा है क्योंकि सनी आपकी रासी तुला के सुखस्थान का स्वामी है आज सनी देव का नयाई चक्र आपके जीवन में उनत्ती आज सनी आपके सुख स्थान में विरस्पती बुद्ध और सुक्र के साथ गोचर कर रहा है सनी के मित्रगरा बुद्ध और सुक्र आज आपकी रासी तुला में चतुर्त भाव पर हैं सनी के साथ बुद्ध और सुक्र का गोचर सनी को और भी बल्बान बना रहा है आज सनिवार का दीन है 20 फरवरी मागमा सुक्ल पच्च की अश्टिमीती थी रोहनी नचत्र बैध्रिती योग चंद्रमा सुक्र का प्रभाव सनी की छाया राहू बिरस्पती मंगल की दृष्टी बिरस्पती इस समय आपकी रासी तुला के चतुर्त भाव में गोचर कर रहा सुक्षस्थान में बिरस्पती सुन्दर योग बना रहा है वहीं बिरस्पती के मित्रगरा सुर्ज चंद्रमा मंगल सुर्ज जो पंचम भाव में बैठा है आपकी रासी तुला के लाभस्थान का स्वामी है वहीं चंद्रमा आपके कर्मस्थान का स्वामी है आपके जीव भग्य के सितारे आप पर महर्बान होंगे, मेहनत का फल मिलेगा, सुब समाचार मिलेगा, आज आप भग्य साली होंगे, दिन की सुरुवात अच्छी होगी, सुबह सुक्र का प्रभाव आपकी रासी दुला पर बहुत सुंदर होगा, सुक्र आपके लगन स्थान का स्वामी है, साथ ही सुक्र के मित्रगर बुद्ध सनी राहू है, बुद्ध और सनी जो सुख स्थान में गोचर कर रहा है, वहीं राहू अश्टम में बैठा है, आज आपके भग्य स्थान पर विरस्पती का प्रभाव है, और सुर्ज का प्रभाव आपके लाभ स्थान पर है, आप के भग्य को चमकाएगा सनी के कारण आज आपके जीवन में सुख मिलेगा साथ ही साथ सनी आपकी रासी तुला के चतुर्त भाव यानि अपने घर में गोचर कर रहा है जो तीज गन्ना के अनुसार तुला रासी के इस्तिरी पुरुस आज रोहनी नचत्र बैध्रिती योग म चंद्रमा सुक्र का परभाव खुसियों से भरा भग्य साली दीन आज का दीन आप बहुत भग्य साली होंगे अपने काम को अच्छे से करेंगे अपने काम के महत्व को समझेंगे कार्जस्थर पर आज आपका मान समान बरहेगा और आपके काम में उनत्ती होगी मन में एक विश्वास, जीवन में उनती और धन प्राप्त करने की तुलारासी वारो, आज 20 फरवरी सनी वार का दीन मागमा सुकल पच की अश्टमीती थी, रोहनी नचतर बैद्रिती योग में चंद्रमा, सुक्र का प्रभाव, सनी की छाया, राहू विरस्पती, मंगल की दृष्टी, भग्य सो भग्य, आज आपका जाग रहा है, क्योंकि आज नौकरी बैपार में अच्छे परिनाम मिलेंगे, नई उपलब्धी, नई तरक्की, जीवन में लाब और अपने कर्म से भग्य का उदै, इसलिए अपने काम को धैर्ज सयम रख कर करें, आज जीवन में किसी भी न होगा, शुक्रे जो इस समय आपकी राशी तुला के चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं, सुक्रे अब आपकी राशी तुला के पंचम भाव में सुर्च के साथ गोचर करेंगे, शुक्रे अपनी गती से चल रहा है, जो आपके जीवन में मौज मस्दी को बढ़ाएगा आपके नौकरी बैपार में आगे बढ़ाएगा आपके जीवन में जो बिक्न बाधा आ रही है उससे आपको बचाएगा आज सुक्रिसनी बुद्ध और बिरस्पती जो आपकी रासी तुला के चतुर्त भाव में गोचर कर रहे हैं आज अचानक धन का लाब होगा अपने काम से आप ब्यस्त रहेंगे आज परिवार में खुसी का महौल होगा अपने वानी पर संयम रखें आज धन का बड़ा लाब होने वाला है साथ ही आपके जीवन में मेहनत और इमंदारी के बल पर आप इच्छित मनुकामना पूरी करेंगे आज भग्य बिर्धी का सुन्दर योग है आज आपके जीवन में बहुत सारी समस्याओं का सामाधान होगा क्योंकि रोहनी नचत्र बैद्रिती योग में चंदरमा और सुक्र का परभाव कुछ इस परकार है चंदरमा जो अश्टम भाव में बैठा है आपकी रासी तुला के भग्य अस्थान के साथ साथ सुख अस्थान पर भी अपना परभाव डाल रहा है मंगल जो सत्म भाव में गोचर कर रहा है आपके लगन भाव को देख रहा है आज दो दो गरा अपने घर में बैठे हैं एक सनी आपकी रासी तुला के सुख अस्थान में गोचर कर रहा है सनी आपके सुख अस्थान का स्वामी है वही मंगल आपके सत्म भाव का स्वामी है साथ ही साथ केतु जो आपकी रासी तुला के दूतिय भाव में बैठा है केतु के कारण आज आपके अंदर उत्सा जादा रहेगा आज आप जादा लोग प्रिये होंगे सुख के साधन भड़ेंगे संपत्ति के लिए दिन सुब है कारण छेतर में उन्नती प्रगती होगी आज सुख में प्रसंग बनेंगे आज आपके जीवन में एक अच्छी सुरुवात आपको आगे लेकर जाएगा जीवन में आगे आप बढ़ेंगे आपका हर कदम सफलता के तरब जाएगा आज आपके सम्मंध भी मधूर होंगे आज आपके अंदर एक साहस एक उरजा जो आपके जीवन में बढ़ाव लाएगा आज आपकी हर काम बनते हुए नजार आएगे कामकाज में सुधार होगा जीवन में रचनात्मक बढ़ाव होंगे आज अपने काम से आप आगे बढ़ेंगे अपने काम से अपने नाम को कमाएंगे नौकरी बैपार में इस्तिती अच्छी रहेगी जो आपके अंदर घबडाहट तनाव और जो परिसानी थी वो दूर होगा क्योंकि आज राहू विरस्पती मंगल की दृष्टी है मंगल जो सात्मे भाव में बैठा है विरस्पती जो सुखस्थान में गोचर कर रहा है और राहू जो चंद्रमा के साथ आपकी रासी तुला के अश्टम भाव में है आपको अच्छे काम में उनत्ती देगा आज घर परिवार जीवन साथी का साथ सहयोग मिलेगा कार्ज सिद्धी होने से आपका साहस और प्राक्रम बढ़ेगा बैपार बैविसाय में लाब होगा आज आपके अंदर एक उत्सा उमंग का बाता बरन होगा कोई सुप काम आपके हाथों से होगा आज का दिन बड़ा उनत्ती का योग है क्योंकि बैध्रिती योग आज आपके जीवन में सुख दे रहा है रोहनी नचत्र का चंद्रमा आज आपके काम को बना रहा है आज आपके जीवन में लाब का योग है जीवन में जो उतार चरहाओ की स्थिती थी वो आप दूर होगी और आपके जीवन को एक नई दिशा मिलेगी तुलारासी वारो इस समय आपके सत्रू भी आपके सामने खरा नहीं हो पाएंगे क्योंकि राहु और चंद्रमा आज आपके अस्टम भाव में हैं वहीं सनी की छाया है सनी जो अपने घर में बैठा है सनी आज आपके हर काम को पूरा करेगा मान पर आगे बढ़ाएं भाग्य का साथ मिलेगा कोई सुभ समाचार मिलेगा परिवार में हसी-खुशी का महौल होगा मेहनत का अच्छा परिनाम मिलेगा तुलारासी वारो अपने भविस को बेहतर बनाने के लिए आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको भाग्य का साथ मिलेगा आज रोहनी नचतर बैद्रिती योग में चंद्रमा, सुक्र का प्रभाव, सनी की छाया, राहु विरस्पती, मंगल की दृष्टी, आपके भाग्य में ऐसा योग बना रहा है जो आपके जीवन को उन्नक्ति के रास्ते पर आगे लेकर जाएगा आज आप धर्म कर्म में रूची लेंगे, तेजस्वी होंगे, महतुकांची होंगे, आपके अंदर से निगेटिव एनरजी दूर होगी और आपके जीवन में लाब होगा आप अपने जीवन में अपने मेहनत के बल पर अपने कर्म के बल पर अपने भग्य को बदलेंगे ग्रहों की गोचर ऐसा ही योग आपकी रासी तुला पर बना रहा है आज आप हनमान जी की पूजा करें, हनमान जी का दर्सन करें, सनीवार का दीन है, हनमान जी का दर्सन, हनमान जी की पूजा आपके भग्य को और भी जादा चमकाएगा, आपके जीवन में जो कष्ट बिग्न बाधा है उसे दूर करेगा, आज रोहनी नचतर बैद्रिती जब आपकी रासी तुला पर चंद्रमा और सुक्र का परभाव होगा तो आपके लिए सुब मूरत दोपहर 12 बचकर 12 मिनट से रात्री 7 बचकर 31 मिनट तक का होगा। सुब मूरत में आप जो भी काम करेंगे वो आपके भाग्य को बदलेगा। तुला रासी के भाग्य में सुन्दर योग बना रहा है। का साथ मिल रहा है। आज का राहुकाल जो 9 बचकर 45 मिनट से 11 बचकर 10 मिनट तक है। राहुकाल के दौरान किसी भी सुब काम का सिरी गनेस ना करें। आज जो तीस गन्ना के अनुसार तुला रासी के इस्तिरी पुरू से रोनी नचतर बैद्रिती योग में चंद्रमा सुक्र का परभाव आपके भाग्य को बदलेगा। आज कोई बड़ी खुस खबरी मिलेगी, बैपार में लाब होगा, सफलता पुर्वक आप अपने जीवन में उनत्ती करेंगे और अपने जीमवारियों को अच्छे से निभाएंगे। अपने हर काम को आप बेहतर ढंग से करेंगे, साथ ही कुछ नया करने के बारे में सोचेंगे, आज आपके सारे काम आपके मन के मुताबिक पूरे होंगे। जीवन में खुसियां बरेगी, जौब के लिए आज का दिन अच्छा है, जीवन खुसियों से भड़ा होगा, आज आपको बड़ी सपलता मिलेगी, साथ ही साथ आज आपके सोचेंगे काम पूरे होंगे। आज भग्य का ऐसा साथ जो आपके जीवन में उनती का योग लेकर आएगा। तुलार आसी वारो, आज आप हनमान जी का दर्सन अवस करें, हनमान जी की पूजा करें, हनमान जी के आरती करें और हनमान चालिसा का पाठ करें, तो आपके जीवन में सुन्दर योग और भग का परभाव आपके जीवन में बड़े परिवर्तन का योग लाया है इसलिए आप अपने साहस अपने परिश्रम से अपने काम को करते जाएं आपके जीवन में बहुत जादा लाब का योग बन रहा है जो आपके भग्य को बदलेगा आपकी किस्मत को चमकाएगा तो तुला तुला रासिवारो ग्रहों पराधारित अपने रासिफल के लिए रासिफल को लाइक करें, सस्क्राइब करें, कॉमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देपता का नाम लिखें, आज भाग्ये का साथ आपको सुन्दर, मन मोहत, जीवन में जीत, बड़ी सफलता काम्याबी, हनमान जी का दर्सन करें, हनमान जी की पूजा करें, भाग्ये चमकेगा, भाग्ये के सितारे आप पर महर्मान हैं। रात साथ बज़ कर 31 मिनड़ तक इस समय आपके सारे काम बनते हुए नजर आएंगे, इस समय आपके जीवन में सुक बढ़ेगा, धन बढ़ेगा, मान समान बढ़ेगा, तो आज आप मेहनत से अपने काम को करें, अपने किस्मत को चमकाएं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी रासिफन कार्ज करम में, तब तक लिए मुझे आज्या दें, आपका दिन सुब हो। वक्रे टुंडे महाकाई सुर्ज कोटी संपर्वा, निर्विग्नम कुरुमे देव सर्वेकार ये सु सर्वदा, मंगलं भगवाने विस्नु, जै महकाल, जै महादेव, जै सिरी राम, जै हनमान, संकट से रच्छा करो, हे महावीर हनमान, संकट मोचन किरपानिधान, जै हन जै जै हनमान, जै सिरी राम, जै हनमान